क्या आप जानना चाहते हैं कि दिसंबर मंथ में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है? क्या आपके Partner की एनर्जीज होंगी? क्या आप महसूस करेंगे? और कैसे छोटी-छोटी सी चीज़ों का ख्याल रख के आप दिसंबर मंथ की एनर्जीज़ को बेहतर कर सकते हैं, आप अपनी लव लाइफ को बेहतर कर सकते हैं? और अगर इन सवालों का जवाब येस है, hi, I am Kiran Shahppuri and मैं हर मंथ आपके ज़ोडिएक साइन के हिसाब से आपके लिए मंथली लव टैरो रीडिंग्स लेकर आती हूँ। एंड ये दिसंबर 2022 की लव टैरो रीडिंग है जिसमें इन सभी सवालों का जवाब आपको मिल जाएगा। और दूसरा अगर आपका सवाल है कि इस रीडिंग को आप किस साइन के हिसाब से देखें, तो देखिए टैरो रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, आपके नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। और अगर आप मुझसे पूछेंगे कि कौन से साइन को फॉलो करना चाहिए, तो देखिए जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो चलिए जी शुरू करते हैं दिसंबर 2022 की लव टैरो रीडिंग। चलिए कैंसेरियंस, आप लोगों के लिए देखें कि दिसंबर 2022 में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी। तो मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे एंड थर्ड सेट में हम देखेंगे कि फाइनली दिसंबर मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं कैंसेरियंस, और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है अंटिल वी मीट अगेन। और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या दिसंबर स्टार्टिंग में या दिसंबर मंथ में कुछ इश्यूज, कुछ मसले आप दोनों के बीच में रह रहे हैं और किसी लेवल पे किसी तरीके का एक डिस्टेंस आप दोनों के बीच में आ रहा है। ये डिस्टेंस सबके लिए डिफर करेगा। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि फिजिकली आप लोग साथ में रह रहे हैं लेकिन मेंटल इमोशनल लेवल पर डिस्कनेक्ट आ रहा है। कुछ के लिए हो सकता है कि फिजिकली आप लोग एक दूसरे से नहीं मिल रहे हैं, इतनी बातचीत नहीं हो रही है और अगेन यू नो एक डिस्टेंस आ रहता हुआ दिख रहा है। एंड इसी वजह से अदरवाइज भी ace of cups reverse and four of cups reverse के कार्ड्स कहते हैं इमोशनली आप लो फील करते हुए दिख रहे हैं। एक मैं कह सकती हूँ कि सेटिस्फेक्शन, हैप्पीनेस, जॉय एक तरीके से मिसिंग रहती हुई दिख रही है। कुछ के लिए हो सकता है कि लिटरली आप सोशल सर्कल अवॉइड कर रहे हैं, लोगों से नहीं मिल रहे हैं, इतना ज़्यादा eating, drinking, merry making, fun नहीं कर रहे हैं या फिर अवॉइड कर रहे हैं। और हो सकता है कि आप इसी डिस्टेंस को कम करना चाह रहे हैं, ख़त्म करना चाह रहे हैं, Partner के साथ रिकनसाइल करना चाह रहे हैं, एक नई बिगनिंग इस Relationship में या पर्सनल फ्रंट से रिलेटेड किसी एरिया में चाह रहे हैं और इसी से रिलेटेड यानी कि नई बिगनिंग से रिलेटेड कुछ इश्यूज, कुछ मसले रह रहे हैं और इसलिए भी कुछ के लिए हो सकता है कि आप इमोशनली लो फील कर रहे हैं, या मैं कहूँगी कि एक यू नो एक्साइटमेंट, एंथुजियाज्म कहीं मिसिंग रहता हुआ दिख रहा है। कुछ के लिए ऐसा भी हो सकता है कि आपको ऐसा लग रहा है कि अच्छी कोई अपॉर्चुनिटी थी इस Relationship से रिलेटेड या फिर आपके पर्सनल फ्रंट में किसी चीज़ से रिलेटेड जिसको आपने मिस करी और उसके बारे में आप सोच रहे हैं, उसको आप रिग्रेट कर रहे हैं। डीपर लेवल के लिए वर्क, एंगेज, एक्सपीरियंस का कार्ड कहता है। कुछ के लिए देखिए ये भी हो सकता है कि करियर, प्रोफेशनल लाइफ एक रीज़न आप लोगों के बीच में डिस्टेंस का है। अगेन ये भी सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि कैंसेरियंस आप अपने वर्क में बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व हो रहे थे, बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे थे, बहुत ज़्यादा अटेंशन दे रहे थे और इसलिए कहीं रिलेशनशिप्स में इशू रहे। कुछ के लिए आपके Partner की एनर्जीज हो सकती हैं कि वो अपने वर्क फ्रंट में बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे थे और इसलिए इश्यूज रह रहे हैं, लेकिन आपकी तरफ से कैंसेरियन ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कैंसेरियंस की वर्क की वजह से आप इमोशनली लो फील कर रहे हैं, यानी कि आपके प्रोफेशनल फ्रंट में चीज़ें उस तरीके से नहीं चल रही हैं जिस तरीके से आप चाह रहे हैं और इसीलिए आप लो फील कर रहे हैं, जिसका एक इम्पैक्ट आपके Relationship में पड़ रहा है, यानी कि Relationship में इसकी वजह से इश्यूज हो रहे हैं। और देखिए जो भी रहे कहीं दिसंबर एंड के लिए the devil and breaking free के कार्ड्स कहते हैं कि एक प्रेशर, एक टेंशन आप किसी चीज़ को लेकर बहुत ज़्यादा महसूस कर रहे हैं, एक ऑब्सेसिव सी एनर्जीज रह सकती हैं, बहुत एक पॉजिटिवनेस आप अपने Partner के लिए या फिर किसी भी चीज़ के लिए महसूस करते हुए दिख रहे हैं। बहुत ज़्यादा कुछ के लिए हो सकता है आपको लग रहा है कि आपको आपके Partner की आदत हो गई है या फिर कोई और चीज़ भी आपकी पर्सनल लाइफ में रह सकती है। और कहीं देखिए होता है ना मोह माया के जाल में फंसना, तो वैसी सी एनर्जीज, बहुत एक अटैचमेंट आप महसूस कर रहे हैं, जिसकी वजह से भी मैं कहूँगी कि एक प्रेशर, एक टेंशन, एक स्ट्रेस रह रहा है। डीपर लेवल के लिए आप अवेयर हैं इन्हीं सब चीज़ों को लेकर और इन्हीं सब बंधनों को आप तोड़ना चाह रहे हैं। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि कुछ रिस्ट्रिक्शंस, कुछ लिमिटेशंस हैं सोसाइटी, रिलीजन, फैमिली या किसी भी तरफ से आपके नेगेटिव थॉट प्रोसेस की वजह से, आपके स्ट्रॉन्ग बिलीफ सिस्टम की वजह से, और आपको लग रहा है कि उसकी वजह से इश्यूज हो रहे हैं, उसकी वजह से एक प्रेशर बिल्डअप हो रहा है और कहीं you know इसको आप तोड़ना चाह रहे हैं, तो किसी चीज़ से जो भी अगेन आपको रिस्ट्रिक्ट कर रही है, बांध रही है, उससे आप अपने आप को फ्री करना चाह रहे हैं। कुछ के लिए लिटरली ये Relationship हो सकता है और फिर से मैं कहूँगी बहुत कम लोगों के लिए ये you know energies रहेंगी कि आप इस Relationship से फ्री होना चाह रहे हैं। ओवरऑल अगेन मैं कहूँगी कि जो चीज़ आपको बहुत ज़्यादा बांध रही है, फिर से गुस्सा हो सकता है, limitations, restrictions, family, society, religion, आपका थॉट प्रोसेस, आपका नेगेटिव बिलीफ सिस्टम, उससे आप अपने आप को फ्री करना चाह रहे हैं।
और अब देखते हैं कैंसेरियंस के आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो आपके Partner के लिए देखिए सबसे पहले कार्ड्स में जो दिख रहे हैं two of wands reverse and making a move. Making a move का कार्ड बहुत ही क्लियरली मूवमेंट की बात करता है, शिफ्ट की बात करता है, जो कि आपके Partner कुछ टाइम से या दिसंबर स्टार्टिंग में चाहते हुए दिख रहे हैं। ये मूवमेंट, ये शिफ्ट भी सबके लिए डिफर करेगी। कुछ कैंसेरियंस के Partner के लिए लिटरली हो सकता है कि वो दिसंबर मंथ में ट्रैवल करना चाह रहे हैं या फिर ट्रैवल कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि जैसे कि हमने आपके कार्ड्स में देखा कुछ इश्यूज, कुछ मसले रह रहे हैं, आपके Partner एक्शन लेना चाह रहे हैं, इनिशिएटिव्स लेना चाह रहे हैं, आगे बढ़ के चीज़ों को रिजॉल्व करना चाह रहे हैं। और बहुत कम कैंसेरियंस के Partner के लिए मैं फिर से कहूँगी, बहुत कम कैंसेरियंस के Partner के लिए ये भी हो सकता है कि वो इस Relationship से मूव ऑन करना चाह रहे हैं। और देखिए जो भी डीपर लेवल के लिए एनर्जीज हों, कहीं सरफेस लेवल के लिए टू ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कह रहा है कि ये मूवमेंट, ये शिफ्ट नहीं कर पा रहे हैं। फिर से देखिए अगर वो एक्शन इनिशिएटिव्स किसी भी तरीके के लेना चाह रहे हैं, नहीं ले पा रहे हैं, मूव ऑन करना चाह रहे हैं तो मूव ऑन भी नहीं कर पा रहे हैं। और इसके लिए सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं, लेकिन कहीं कार्ड्स कहते हैं कि आपके Partner इतना कॉन्फिडेंट नहीं महसूस कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आपको लेकर इतना कॉन्फिडेंट नहीं हो रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि खुद के लिए इतना कॉन्फिडेंट नहीं हो रहे हैं, सर्कमस्टांसेस, सिचुएशंस की वजह से भी कहीं यू नो इतना अगेन कॉन्फिडेंस नहीं महसूस कर रहे हैं, जिसकी वजह से नेक्स्ट स्टेप नहीं ले पा रहे हैं, आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं, जो भी वो अपने लिए इस Relationship के लिए चाहते हैं उसके लिए। एंड देखिए मिड दिसंबर के लिए I don't care and eight of coins reverse के कार्ड्स कहते हैं कि या तो वो इस Relationship के लिए अगेन एफर्ट करना चाह रहे हैं और कुछ के लिए हो सकता है ओवर एफर्ट कर रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि करना चाह रहे हैं नहीं कर पा रहे हैं, या फिर वो अपने प्रोफेशनल फ्रंट पे ज़्यादा अटेंशन देना चाह रहे हैं या फिर दे रहे हैं। एंड इन द प्रोसेस देखिए किसी चीज़ की वो परवाह नहीं कर रहे हैं। यहाँ पे आई डोंट केयर का कार्ड लिटरली यू नो ऐसी एनर्जीज की बात करते हैं कि अरे यार मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अब यहाँ पे देखिए किस चीज़ की आपके Partner केयर नहीं कर रहे हैं, ये अगेन सब कैंसेरियंस के लिए डिफर करेगा। कुछ कैंसेरियंस के लिए हो सकता है कि लोगों की परवाह नहीं कर रहे हैं, सोसाइटी की परवाह नहीं कर रहे हैं, रिलीजन की परवाह नहीं कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है मनी, पैसा, फाइनेंसेस या फिर जो भी मटेरियलिस्टिक चीज़ें हैं उनकी उनको कोई परवाह नहीं है। कुछ कैंसेरियंस, फिर से मैं कहूँगी, कुछ कैंसेरियंस के लिए हो सकता है कि कैंसेरियंस आपकी उनको परवाह नहीं है, उनको लग रहा है कि भाई कोई फ़र्क नहीं पड़ता आप मेरी लाइफ में हैं या आप मेरी लाइफ में नहीं हैं। तो इस तरीके की एनर्जीज रह रही हैं और देखिए इसका एक रीज़न सब कैंसेरियंस के Partner के लिए डिफर कर सकता है। अगेन सरफेस लेवल के लिए किसी चीज़ के लिए एफर्ट करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं या उससे रिलेटेड इश्यूज़ हैं, ये भी जैसे कि मैंने आपको अभी बताया कैंसेरियन सबके लिए थोड़ा थोड़ा डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि वर्क फ्रंट प्रोफेशनल लाइफ पे फोकस करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि इस Relationship के लिए एफर्ट मेहनत करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं। And by the end of December के लिए I am here and two of swords reverse के कार्ड्स कहते हैं कि you know आपको अगर किसी भी सपोर्ट की ज़रूरत है, कुछ भी ज़रूरत है, तो वो आपके साथ हैं या फिर उनकी एनर्जीज हैं कि आपको कभी भी कुछ भी ज़रूरत पड़ेगी तो मैं हमेशा आपके साथ हूँ, मैं हमेशा आपके साथ रहूँगा और आपको हर हाल में, हर सिचुएशन में सपोर्ट अगेन करना चाह रहे हैं, कोऑपरेट करना चाह रहे हैं, आपके साथ हर चीज़ को फेस करना चाह रहे हैं, हर चीज़ को सामने से डील करना चाह रहे हैं डीपर लेवल के लिए। लेकिन सरफेस लेवल के लिए देखिए उनके एक्शन इनिशिएटिव्स मिसिंग रहते हुए दिख रहे हैं। और कुछ कैंसेरियंस के Partner के लिए ये भी हो सकता है कि पीछे अगर वो एक्शन और इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे थे, जैसे कि हमने देखिए two of wands reverse and eight of coins reverse के भी कार्ड में देखा, तो कहीं इन्हीं इन एक्शन वाली एनर्जीज में से दिसंबर एंड में वो बाहर निकल रहे हैं। देखिए जनरल रीडिंग होती है, थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। ब्रॉडर लेवल के लिए अगेन मैं कहूँगी उनकी डीपर लेवल की जो एनर्जीज हैं वो सरफेस लेवल की एनर्जीज के साथ इतना ज़्यादा नहीं मैच कर रही हैं। यानी कि डीपर लेवल की एनर्जीज कोऑपरेशन की बात कर रही हैं, सपोर्ट की बात कर रही हैं और सरफेस लेवल की एनर्जीज कहीं एक सिचुएशन में स्टक रहने की बात कर रही हैं या किसी स्टक सिचुएशन से बाहर निकलने की बात कर रही हैं। और हो सकता है कि कैंसेरियंस आपको ऐसा लगे कि भाई वो आपको सपोर्ट नहीं कर रहे हैं या फिर वो आपको इतना फेवर नहीं कर रहे हैं किसी सिचुएशन, किसी सर्कमस्टांसेस में, या आपके लिए इतने अवेलेबल नहीं हैं, बट ऐसा नहीं है। उनकी डीपर लेवल की एनर्जीज एकदम से डिफरेंट हैं, वो आपके लिए अवेलेबल हैं, आपको सपोर्ट करना चाह रहे हैं। इट्स जस्ट कभी-कभी क्या होता है ना कि हम सोचते कुछ और हैं और हम करते कुछ और हैं या कुछ और हमारी एनर्जी से दिख रहा होता है, तो कुछ ऐसा सा ही डिफरेंस कैंसेरियंस आपके Partner के लिए रहता हुआ दिख रहा है। और अब देखते हैं कैंसेरियंस की दिसंबर मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए दिसंबर स्टार्टिंग की एनर्जीज ठीक-ठाक रह रही हैं। यहाँ पे wheel of fortune and you are lucky के कार्ड कह रहे हैं कि आप दोनों की एनर्जीज कुछ भी हो, आप दोनों के बीच में कुछ भी चल रहा हो, लेकिन सिचुएशन सर्कमस्टांसेस सपोर्टिव रहते हुए दिख रहे हैं। कहीं किस्मत इस Relationship का साथ देती हुई दिख रही है, इस Relationship को फेवर करती हुई दिख रही है और कुछ चेंजेस भी इस Relationship में आ रहे हैं।
ये सबके लिए डिफ़र करेंगे, लेकिन यहाँ पर देखिए एक पॉजिटिव चेंजेस रहते हुए दिख रहे हैं, क्योंकि यू आर लकी का कार्ड कहीं सिचुएशन सर्कमस्टांसेस के फेवर करने की बात करता है और बहुत स्पीड से चीज़ें आगे बढ़ रही हैं। कैंसेरियंस, आपको ऐसे लग सकता है कि you know इतनी तेज़ी से चीज़ें हो रही हैं कि आप समझ नहीं पा रहे हैं, आप कॉम्प्रिहेंड नहीं कर पा रहे हैं और एकदम से जिसे बोलते हैं ना कि आ, सामने से चीज़ें बदलती जा रही हैं। और वहीं कहीं देखिए मिड दिसंबर के लिए एकदम से एक पॉज इस Relationship में आ सकता है, जहाँ पे आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक बहुत सेफ, बहुत सिक्योर होके आगे बढ़ना चाह रहे हैं, किसी चीज़ को लेकर एक ज़िद भी पकड़े हुए हैं, एक स्टबन, एक रिजिड एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं, फिक्सेटेड एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। सेफ्टी सिक्योरिटी काफ़ी अहम, काफ़ी एक you know प्रायोरिटी आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक के लिए रह सकती है, जहाँ पे ऐसा लग सकता है कि भाई जब तक जो चाहते हैं उसको लेकर श्योरिटी ना आए तब तक आगे ना बढ़ें। और देखिए सरफेस लेवल पे ज़रूर ऐसी एनर्जीज़ हैं, लेकिन डीपर लेवल के लिए फ्रेजाइल का कार्ड कहता है कि एक you know वीक आप अंदर से महसूस कर रहे हैं, यानी कि जितना स्ट्रॉन्ग आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक सरफेस लेवल पे अपने आप को दिखा रहे हैं, उतना स्ट्रॉन्ग कहीं डीपर लेवल पे नहीं महसूस कर रहे हैं, वल्नरेबल से रहते हुए दिख रहे हैं। और जैसे बोलते हैं ना कि बहुत एफर्ट आपको करना पड़ रहा है और आपको ऐसे लग रहा है कि कुछ भी अगर हुआ तो आप शायद बहुत टाइम तक ऐसी एनर्जीज़ में नहीं रह पाएंगे, बहुत टाइम तक इस पॉज वाली एनर्जीज़ को, इस you know rigid वाली एनर्जीज़ को नहीं रख पाएंगे। एंड देखिए एंड दिसंबर के लिए यहाँ पे helping hand and the world के कार्ड्स कहते हैं आप दोनों में से किसी एक को हो सकता है किसी हेल्प, किसी सपोर्ट की ज़रूरत है और वो एक हेल्पिंग हैंड यानी कि वो सपोर्ट चाहने के लिए अपना हाथ आगे कर रहे हैं। या फिर देखिए अदरवाइज़ भी हो सकता है कि अम, आप किसी सिचुएशन में हैं और सामने वाला आपको हेल्प करना चाह रहा है, तो हेल्पिंग हैंड का कार्ड कहता है कि you know जो भी परेशानी में है दूसरा इंसान या तो उससे हेल्प और सपोर्ट मांग रहा है या फिर हेल्प और सपोर्ट नहीं मांग रहे हैं, बिना उसके ही सामने वाला हेल्प कर रहा है। और कहीं इसी वजह से एक फेस, एक you know लेवल इस Relationship में एंड होके चीज़ें नेक्स्ट लेवल पे जा रही हैं। और फिर से मैं कहूँगी ये सबके लिए डिफ़र करेगा। आप लोगों के कार्ड्स देखें तो कुछ इश्यूज, कुछ मसले रहते हुए दिख रहे हैं और उसके हिसाब से देखिए ये इश्यूज, ये मसले एंड होते हुए दिख रहे हैं और एक नई बिगनिंग आप दोनों के बीच में रहती हुई दिख रही है। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि इस Relationship को एंड करके आगे बढ़ना चाह रहे हैं या फिर बढ़ रहे हैं। देखिए ये पूरी ज़िंदगी की आपकी रीडिंग नहीं है, तो हम ये नहीं कहेंगे कि परमानेंटली ब्रेकअप हो गया या परमानेंटली you know आप लोग आगे बढ़ गए हैं या फिर ये Relationship एंड हो गया है। Please I am not saying this. ये सिर्फ और सिर्फ दिसंबर मंथ की एनर्जीज हैं and the world and helping के कार्ड्स दिसंबर एंड की एनर्जी ज़्यादा बता रहे हैं। तो इस टाइम पे कोई एक फेज़, कोई एक चीज़ इस Relationship में एंड हो रही है, नई एक शुरुआत हो रही है। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि you know आपका Relationship नेक्स्ट लेवल पे जा रहा है। फॉर एग्जांपल अगर आप लोगों की बात हो रही थी तो आप लोग डेट करना शुरू कर देंगे। अगर आप लोग ऑलरेडी डेट कर रहे थे तो कमिटमेंट आ रही है, अगर ऑलरेडी कमिटेड थे तो शादी की बात चल रही है। तो इस तरीके से नेक्स्ट लेवल पे चीज़ें जा रही हैं, मतलब एक फेज़ एंड हो रहा है। और देखिए ओवरऑल के लिए इन कार्ड्स के हिसाब से जो भी इश्यूज, जो भी मसले आप दोनों के बीच में रह रहे थे वो एंड हो रहे हैं और एक नई बिगनिंग आप लोग नए सिरे से करना चाह रहे हैं। और जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने कहा कैंसेरियंस, यहाँ पे कार्ड्स ब्रॉडली स्पीकिंग अगेन मैं कहूँगी कह रहे हैं किसी को हेल्प की ज़रूरत पड़ सकती है आप दोनों में से, और दूसरा जन हेल्प करने के लिए रेडी है या फिर हेल्प मांग रहा है, और इसकी वजह से या अदरवाइज भी एक फेज़ एंड हो रहा है और नया फेज़ इस Relationship में शुरू हो रहा है। और बहुत कम, बहुत कम लोगों के लिए ये भी रह सकता है कि इस Relationship को ही एंड करके आगे बढ़ना चाह रहे हैं या फिर बढ़ रहे हैं। तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए दिसंबर 2022 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।